नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा Meen Rashi साढ़े sati सोलह दस से सत्रह तीन दो हजार तेईस तक जो मूवमेंट शनिदेव लेने वाले हैं उसके बारे में ये वीडियो बना रहे हैं। आगे एक वीडियो मैंने राजयोग बारे में बनाया था, जब यहाँ गुरु और शुक्र का मिलाप होने वाला है, वो भी पंद्रह दो के बाद। लेकिन यहाँ एक पॉइंट ऐसा बन रहा है जिससे आपको बहुत ही तकेदारी रखनी पड़ेगी। यहाँ देखिए, तकलीफ के बाद ही आपको सब चीज़ें मिलती है, पहले एकदम से हर चीज़ आपको नहीं मिल जाएगी। पहले तकलीफ, समस्या, दुख, प्रॉब्लम ये सब देखने पड़ेंगे, उसके बाद ही एक ऐसा पड़ाव आता है जिससे आप सुख की तरफ जा सकते हैं, अच्छे दिन की तरफ जा सकते हैं। तो यहाँ राजयोग तो बना हुआ है, लेकिन साथ में एक ऐसा प्लैनेट्स जो आ रहा है जो आपको उसके लिए तकेदारी पहले से रखनी पड़ेगी, बहुत ही प्रिकॉशन लेके चलना पड़ेगा। यहाँ बात कर रहे हैं जो शनि महाराज ट्वेल्थ हाउस में राशि से अभी पहला पड़ाव आपका चालू हो गया है, शनि साढ़े sati का ढाई साल का जो पड़ाव होता है, फर्स्ट पड़ाव, वहां अभी सूर्य नारायण देव की हाजिरी होने वाली है। सूर्य नारायण देव सोलह दो से सत्रह तीन तेईस तक कुंभ राशि में भ्रमण करेंगे। आपके जन्म के गोचर के सॉरी शनि के ऊपर सूर्य का भ्रमण होने वाला है, वो भी ट्वेल्थ हाउस के अंदर। ये एक बहुत बड़ी हिलचाल होने वाली है। पहला ढाई साल का जो पड़ाव है ट्वेल्थ हाउस का, वहां सूर्य नारायण जो ये जगत पिता जिसको बोले जाते हैं, ब्रह्मांड के सभी ग्रह इसमें से ही निकले हैं, जन्म हुआ है, वैसा यहाँ प्रतीत हमने सब देखा हुआ है और पढ़ा हुआ है। तो सूर्य का शनि के साथ जो मिलाप होने वाला है वो यहाँ आपकी कुंडली के लिए कैसा साबित होगा उसके लिए यहाँ बात कर रहे हैं। मेन पॉइंट यहाँ से शुभ शुरुआत होने वाली है, बिगिंस जो आपकी जर्नी होने वाली है साढ़े सात साल की, उसमें पहला जो पीरियड है, पहला जो उनके जो चाबुक है वो यहाँ लगने वाली है। जब तक घोड़े को चाबुक नहीं लगाते तब तक वो भागता नहीं। वैसे ही यहाँ शनि महाराज को जो हिलचाल मिलने वाली है वो यहाँ सूर्य नारायण आने से मिलेगी। क्यों कि सूर्य और शनि दो एक ऐसे प्लैनेट्स हैं जो हमेशा ऑपोजिशन में बैठते हैं। आप देख लीजिए संसद के अंदर हर जगह पे एक ऑपोजिशन रहता है, वो अपने जो भी मंतव्य है वो सब रजूआत करता है, वो सब अपने हिसाब से पेश करते हैं। जो भी क्वेरीज है उसको कैसे सॉल्व करना, या आपके हिसाब से वो नहीं चलते हैं, उनके हिसाब से जो पॉइंट है वो उनको क्लैरिफाई वो करते हैं। तो यहाँ शनि और सूर्य दोनों एक ऑपोजिशन में बैठने वाले प्लैनेट्स हैं, और जब दोनों प्लैनेट्स इकट्ठा होते हैं, जब दोनों विरुद्ध पार्टी एक साथ में बैठती है तो वहाँ घमासान होता है, बहुत बड़ा संसद में हल्ला होता है, हंगामा होता है, दोनों पार्टी एक सामने के ऊपर आक्षेपबाजी करते हैं। तो यहाँ वैसे ही सोलह दो के बाद शनि के ऊपर यहाँ ट्वेल्थ हाउस में सूर्य का भ्रमण होने वाला है। सूर्य एक ऐसा प्लेनेट्स है जिसके तेज के सामने किसी का चलता नहीं, लेकिन यहाँ बोलते हैं सूर्य के साथ शनि अस्त हो जाएंगे। यहाँ अस्त का कोई पॉइंट नहीं आता है, क्योंकि शनि एक अपने हिसाब से रहने वाले, शनि को सूर्य को खाली एक ही चीज का डर होता है, वो है शनि का। मतलब सूर्य के हाथ में सत्ता है, पावर्स है, और जब पावर्स का आपने गलत उपयोग किया है तब जाके शनि की आपको चाबुक लगती है। तो यहाँ जो भी सूर्य सत्ता से जुड़े हुए लोग हैं या जिन्होंने सत्ता का दुरुपयोग किया हुआ है, सत्ता से उन्होंने गलत फायदा उठाया हुआ है, तो यहाँ इनको चाबुक लगने वाली है। यहाँ उनकी शनि महाराज की कसौटी उनके ऊपर चलने वाली है, चाबुक चलने वाली है। तो सूर्य को खाली एक ही प्लैनेट्स ये कर सकता है, वो है शनि, क्योंकि अभिमान आदमी का ज़्यादा दिन तक टिकता नहीं, उसको नीचे लाने के लिए शनि महाराज का निर्माण किया गया है। क्योंकि जिसके पास पावर्स आ जाता है, पैसा आ जाता है, तो वो अपने आप को तुर्रम खान समझता है। लेकिन शनि की नज़र से, शनिदेव की नज़र से कोई बच नहीं पाता है, क्योंकि आपने सत्ता का दुरुपयोग अगर किया हुआ है या सत्ता से या किसी को भी गलत सलत चीज़ों से आपने ऊपर नीचे किया हुआ है, तो यहाँ शनि आपको छोड़ेंगे नहीं। जिसके लिए यहाँ ये एक पहला पड़ाव चालू होता है, यहाँ से बिगिंस चालू होगी, फिर धीरे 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 आगे आपका जीवन अलग होने लगेगा। मतलब यहाँ कुछ घमासान होने वाला है, जो भी होने वाला है ये थर्टी डेज के अंदर मूवमेंट होने वाली है, क्योंकि आगे की ज़िंदगी आपकी कैसे जाने वाली है, क्योंकि साढ़े sati चल रही है, कुछ मूवमेंट लाना है लाइफ के अंदर, कुछ छोड़ना है और नए दिशा की तरफ आगे बढ़ना है। जब तक आपको उसकी कसौटी आपकी नहीं होगी, जब तक आपको मार नहीं पड़ेगी, तब तक आप वो होमवर्क नहीं करते। वो जब आप होमवर्क के बगैर स्कूल में जाते हो तो प्रोफेसर टीचर आपको दूसरे दिन हाथ में दो चार अपने चाटे लगाता है या पट्टी से जो स्केल है उससे आपको हाथ में मारते हैं, तो ये आपको पनिशमेंट मिलती है। फिर पनिशमेंट के बाद आप दूसरे दिन वही होमवर्क करके लाते हो। वैसे यहाँ शनि का पनिशमेंट आपको मिलने वाला है, वो पनिशमेंट आपकी ज़िंदगी को सुधार भी सकता है, आपकी ज़िंदगी को बहुत बड़ा बना सकता है, बहुत बड़ा व्यक्ति की तरफ आपको लेके जा सकता है। ऐसा नहीं है कि वो एक खराबी है।
आप कोई भी कंपटीशन जीतने के लिए आपको कोई भी इनाम दिया जाएगा, लेकिन वो ऐसे नहीं दिया जाएगा, पहले उसके लिए आपको बहुत स्ट्रगल करनी पड़ेगी, तब जाके फिर वो कंपटीशन में आप जीतोगे और आपकी उसके बाद आपको जो इनाम घोषित किया गया है वो आपको मिलेगा। इसलिए बहुत ही तकलीफ, संघर्ष के बाद व्यक्ति एक बड़ी ऊंचाई पे पहुंचता है। तो यहाँ संघर्ष का पहला पड़ाव आपका चालू हो गया है और यहाँ जैसे सूर्य एंटर होंगे वहाँ शनि के साथ, वो आपको किस दिशा में आपको लेके जाना, किस हिसाब से आपके साथ ऊपर नीचे करना, वो सब यहाँ हिलचाल चालू होने वाली है। उसकी मूवमेंट करवट बदलने वाली है। चाहे वो खराब भी क्यों ना हो, उससे आपको डरना नहीं है, धीरज रखना है, धैर्य रखना है। जो भी है एक्स वाई जेड जो भी सिचुएशन बनेगी उसको तहे दिल से स्वीकार करके आगे बढ़ना है। जो भी है, ये है, वो है, ऊपर नीचे जो भी है, वो क्योंकि यहाँ ट्वेल्थ हाउस होता है, कोर्ट कचहरी, पुलिस थाना, पुलिस अपना अस्पताल, ये सब चीज़ों में काफ़ी समस्या पैदा होती है। कर्जे, ये लोन, दूसरा कौटुंबिक वाद विवाद, झगड़े, ये सब यहाँ सब होने वाला है। लेकिन उसमें से भी आपको रास्ता निकाल के ऊपर वाला आपको ब्लेसिंग देगा और आप आगे बढ़ोगे। यहाँ डरने की बात नहीं है, डराया नहीं जाता है, लेकिन कुछ भी पाने के लिए उसको पहले हिलचाल करनी पड़ती है। बड़ा घमासान युद्ध होता है, फिर युद्ध होने के बाद एक अच्छा जीवन फिर से प्रजा जीने लग जाती है। तो यहाँ कुछ न कुछ हिलचाल होगी, बड़ी हिलचाल होगी, वो भी जो होगी वो आपके आगे के भविष्य के लिए ही बनाया जाएगा। इससे आपको डरना नहीं है ये सिचुएशन मेरे साथ क्यों बन रही है, क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों मेरे से सब चीज़ें ऑपोजिट में जा रही है, मेरे कर्जे हो रहे हैं, ये हो रहे हैं, पैसे जा रहे हैं, कुछ भी हो रहा है, कौटुंबिक वाद विवाद झगड़े हो रहे हैं हमारे घर में, फैमिली, ये सब होगा। लेकिन जो होगा वो आगे की सब दिशा के लिए होगा, क्योंकि आपको ये सब चीज़ों में से निकालना है। निकालने के लिए पहला कुछ न कुछ बड़ा हिलचाल होती है, घमासान होता है, अर्थक्वेक आता है, फिर अर्थक्वेक आने के बाद, भूकंप आने के बाद एकदम शांत हो जाता है। फिर आपका जीवन की पटरी है वो धीरे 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 आपको जो दिशा में जाना है वो आपको क्लियर पाथ वहाँ नजर आएगा। तो यहाँ थर्टी डेज के अंदर जितने भी Meen Rashi वाले भाई बहन हैं उनके लिए बात हो रही है। ऑलरेडी गुरु बैठा है आपकी राशि के अंदर, इसमें कोई डरने की बात नहीं है। ये तो अच्छा है कि जब तक गुरु बैठे हैं तब तक यहाँ शनि और सूर्य का मिलाप हुआ है, क्योंकि दोनों ऑपोजिशन में बैठने वाले ग्रह हैं। क्योंकि यहाँ नक्की होगा, यहाँ डिसाइड होगा क्या आखिर किस दिशा में, किस हिसाब से आपको जीवन में आगे बढ़ना है, उसके लिए यहाँ एक बार मूवमेंट होनी ज़रूरी है, एक बार घमासान युद्ध होना ज़रूरी है। जब तक वो चीज़ का निकाल नहीं होगा तब तक आप आगे नहीं बढ़ पाओगे, क्योंकि लंबे साल से, तीन साल चार साल से आप ये सब समस्या से घिरे हुए हो, प्रॉब्लम, कौटुंबिक वाद विवाद, झगड़े, उसका क्या करने का, उसका फैसला भी यहाँ होगा, उसमें से आपको कैसे निकलना, उसका भी यहाँ रास्ता आपको नजर आएगा। लेकिन यहाँ बात होगी सोलह दो से सत्रह तीन के बीच में। मेन आपको जिनका सूर्य कुंभ राशि का है, जिनका सूर्य शनि की युति है, सूर्य शनि की युति है, साथ में सूर्य कुंभ राशि का है, या सूर्य मंगल साथ में है जन्म की कुंडली में, या सूर्य राहु साथ में है, इनको ज़्यादा प्रिकॉशन लेने की ज़रूरत पड़ेगी। चाहे कोई भी हाउस में हो, कोई भी राशि के हो, सूर्य शनि की युति है, सूर्य कुंभ राशि का है, सूर्य मंगल की कंजक्शन है, सूर्य राहु का कंजक्शन है, तो इनको यहाँ तकेदारी ज़्यादा रखनी पड़ेगी। कोई भी हड़बड़ी में डिसीजन नहीं लेना, जो भी सिचुएशन जैसे भी बन रही है उसको टैकल कीजिए, शांति से भगवान का नाम लीजिए, शनि देव की आराधना कीजिए, हनुमान चालीसा, बजरंग बाण का पाठ कीजिए, बने इतना संयम, धीरज, धैर्य रखिए, सब सिचुएशन अपने आप धीरे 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 आगे आपकी बढ़िया होने वाली है। लेकिन आपको संयम रखना है सत्रह तीन तक। सत्रह तीन के बाद फिर जो मूवमेंट है, जैसे ही सूर्य भगवान यहाँ मीन में आ जाएंगे शनि को छोड़ के, फिर यहाँ से अपनी जो सिचुएशन है वो पाथ एकदम से क्लियर होने लगेगा, सब सिचुएशन शांत होने लगेगी और धीरे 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 आपके काम में भी अच्छे रिजल्ट आने चालू हो जाएंगे। इसलिए यहाँ ये चार राशि है, मतलब सॉरी चार जो पॉइंट आपको बताया है उसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जिनका सूर्य शनि की युति है, सूर्य कुंभ राशि का है, सूर्य मंगल साथ में है, सूर्य राहु साथ में है, कोई भी राशि के, कोई भी हाउस में बैठा है, फिर भी यहाँ Meen Rashi वालों के लिए ये सिचुएशन के हिसाब से थोड़ा धीरज और रखना पड़ेगा आपको दूसरों की जगह पे। जितने भी दूसरे व्यक्ति हैं इनका ये सब नहीं है, उनको कहीं ना कहीं शांति राहत मिलेगी। यहाँ डराने का, घबराने का आपको कोई मकसद नहीं है, कोई मतलब नहीं है। खाली एक आपको बताना है कि precaution is better than cure. आपको पहले से बताया गया है कि भाई वहाँ खड्डा गिराया गया है, सरकार म्यूनसिपालिटी का काम चल रहा है, तो आप डाइवर्जन हो जाइए या कहीं साइड से निकल जाइए, लेकिन फिर भी आप स्पीड में जाते हो तो आपको वहाँ लग सकती है, गिर सकते हो। इसलिए पहले से प्रिकॉशन लेना ज़रूरी है। आप हड़बड़ी मत कीजिए, शांति रखिए, धीरज रखिए, जो भी होगा वो आपके अच्छे के लिए ही होगा। काला धागा आपको हाथ में बांध के रखना है, लेडीज़ है तो लेफ्ट हैंड में बांधिए, और ये जो अपना पुरुष है आप तो थोड़ा ब्लैक तिलक करके निकलिए। अभी आपको ये शनिदेव का थोड़ा उससे शांति आपको रहेगी। काला आपको तिलक करके निकलना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि शनिदेव का अभी आपकी राशि में साढ़े sati का भ्रमण चल रहा है। अच्छे रहो, बढ़िया रहो, खूब आगे बढ़ो।